अस्सलाम वालेकुम बेटा। उसके बाद नेक्स्ट टॉपिक जो हमने डिस्कस करना है, हम Artificial Satellites को डिस्कस कर रहे हैं, इसी का जो नेक्स्ट टॉपिक हमने डिस्कस करना है वो है Motion of Artificial Satellites। यहाँ पे मोशन से मुराद ये है कि हमने बेसिकली Artificial Satellites की स्पीड को निकालना है। अब बेटा हम यहाँ पे कंसीडर करते हैं कि हमारे पास एक सैटेलाइट है जिसका मैस एम है, जो एक ऑर्बिट के अंदर रिवॉल्व कर रही है ज़मीन के इर्द गिर्द। इस सैटेलाइट का ज़मीन के सरफेस से जो फासला है उसको हम रिप्रेजेंट करते हैं एच के साथ, यानी ज़मीन का ये सरफेस है, इससे इस सैटेलाइट की जो हाइट है वो किसके इक्वल है उसको हमने रिप्रेजेंट कर दिया एच के साथ, ठीक है। और ये एक ऑर्बिट के अंदर रिवॉल्व कर रही है सैटेलाइट, और इसके यहाँ पर जो वेलोसिटी है उसको हमने कह दिया, वेलोसिटी कह सकते हैं, स्पीड कह सकते हैं, वो हमारे पास क्या है, we not है, यानी ये ऑर्बिटल वेलोसिटी we not के साथ सैटेलाइट ज़मीन के इर्द गिर्द मूव कर रही है। अब बेटा चूँकि ये ऑर्बिट है तो ऑर्बिट भी हमारे पास एक सर्कल ही होता है, तो जब एक सर्कल की बात करते हैं तो उसका क्या होगा, डेफिनेटली रेडियस होगा। तो यहाँ पर जिस ऑर्बिट के अंदर ये सैटेलाइट रिवॉल्व कर रही है उसका जो रेडियस है वो किसके इक्वल है, वो है are not के इक्वल, ठीक है जी। और उसकी वेलोसिटी क्या है, we not. अब हम अगर देखें कि are not किसके इक्वल है, अब बेटा हमें पता है कि ये जो यहाँ से यहाँ तक ये जो फासला है ये क्या है, रेडियस ऑफ the earth, इसको मैंने यहाँ पर भी लिखा हुआ है, ठीक है ना, ये रेडियस है। तो ये हमें पता है किसी भी सर्कल का रेडियस हम कहीं पर भी लें तो वो क्या होता है, इक्वल ही आता है। तो यहाँ से यहाँ तक ये इसका रेडियस है, तो यहाँ से यहाँ तक भी क्या है, ये इसका आ गया रेडियस, ठीक है। अब हमने वैल्यू निकालनी है are not. अब बेटा are not क्या है, ये है radius of the earth plus हमारे पास क्या है, ये height of the satellite from the surface of the earth. तो हम यहाँ पर लिखेंगे कि are not हमारे पास किसके इक्वल है, ये आ जाएगा आर प्लस एच। अब बेटा यहाँ पर फिर से देखेंगे आर क्या है, आर है रेडियस ऑफ the earth जो कि यहाँ से यहाँ तक है। अब हमने ये कहा कि जो सैटेलाइट है ये ज़मीन के सरफेस से एच हाइट के ऊपर रिवॉल्व कर रही है, तो यहाँ से ये आ गया एच, ये आ गया हमारे पास height of the satellite from the surface of the earth. तो टोटल यहाँ से यहाँ तक जो फासला बनेगा जिसको हम are not से रिप्रेजेंट करते हैं वो किसके इक्वल है, आर प्लस एच के इक्वल, ठीक है जी। अब बेटा यहाँ पर हम चैप्टर नंबर थर्ड के अंदर हमने एक डेफिनेशन डिस्कस की है, वो है सेंट्रीपिटल फोर्स। सेंट्रीपिटल फोर्स क्या है, the force required, the force which is required to revolve an object in a circular path, के किसी भी ऑब्जेक्ट को सर्कुलर पाथ के अंदर रिवॉल्व करने के लिए जो फोर्स चाहिए होती है उसे हम नाम देते हैं सेंट्रीपिटल फोर्स। वो किसके इक्वल होते हैं, इसको रिप्रेजेंट करते हैं एफ सी। वो हमारे पास होते हैं बेटा M V square over R के इक्वल। ये होती है सेंट्रीपिटल फोर्स।
अब यहाँ पर v हमारे पास क्या है, इसको हम रिप्रेजेंट कर देते हैं we not से, ये चूँकि ऑर्बिटल वेलोसिटी है और इसका जो रेडियस है, अब ये हम बात कर रहे हैं सैटेलाइट की, तो इसका रेडियस हमारे पास किसके इक्वल है, ये आ गया are not के इक्वल। यानी सिंपल ये कि किसी भी ऑब्जेक्ट को <clears throat> circle के अंदर रिवॉल्व करवाने के लिए जो फोर्स चाहिए होता है उसे कहते हैं सेंट्रीपिटल फोर्स। यानी अगर आप एक स्टोन, एक पत्थर लेते हैं, अगर उसको हम एक डोरी के साथ बांध कर ऐसे घुमाना शुरू कर दें तो उसको घुमाने के लिए भी या उस पत्थर को सर्कुलर पाथ के अंदर घुमाने के लिए हमें फोर्स चाहिए होती है, जिसे हम नाम देते हैं सेंट्रीपिटल फोर्स का। ठीक है जी। अब फिर यहाँ पे ये हमारे पास आ गया कि अब ये जो सैटेलाइट जो कि हमारे अर्थ के इर्द गिर्द रिवॉल्व कर रही है, इसको सेंट्रीपिटल फोर्स तो चाहिए। अब ये इसके पास सेंट्रीपिटल फोर्स आती कहाँ से है, तो इस सैटेलाइट के पास जो सेंट्रीपिटल फोर्स है वो आती है from the gravitational force of the earth. अब हमें पता है कि सैटेलाइट और हमारा जो अर्थ है इसके दरमियान क्या पाई जाती है, gravitational force, force of gravity, जिसको हम पीछे डिस्कस कर चुके हैं। ठीक है जी, वो हमारे पास किसके इक्वल होती है, लॉ ऑफ ग्रेविटेशन के अंदर भी हम बेटा डिस्कस कर चुके हैं। और फिर हमने ये भी देखा कि किसी भी ऑब्जेक्ट के ऊपर जितनी फोर्स ऑफ ग्रेविटी एक्ट करती है उतना ही उसका क्या होता है, वेट होता है। तो यहाँ पर जो लगने वाली फोर्स ऑफ ग्रेविटी है वो किसके इक्वल होगी, वो बेटा हमारे पास है वेट के इक्वल। और वेट हमें बेटा किसके इक्वल होता है, ये होता है एम जी के इक्वल। ठीक है, ये हम पीछे पढ़ चुके हैं। अब यहाँ पर बेटा हमने ये कहा कि ये जो सेंट्रीपिटल फोर्स आ रही है इस सैटेलाइट के पास जो कि हमारी ज़मीन के इर्द गिर्द घूम रही है, वो कहाँ से आ रही है, फ्रॉम the weight. यानी जितनी ग्रेविटेशनल फोर्स लगती है उतना ही बॉडी का क्या होता है, वेट होता है। तो इसको भी हम कह सकते हैं कि जो सेंट्रीपिटल फोर्स है किसके इक्वल है, वेट के इक्वल, और वो वेट हमारे पास किसके इक्वल है, एम जी। अब यहाँ पे मैं इसके साथ थोड़ा सा ये स्मॉल एच पुट कर देता हूँ। अब यहाँ पे एच से मुराद क्या है कि ये जब हाइट एच के ऊपर है सैटेलाइट तो उस टाइम उसका जो ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन है उसको हमने रिप्रेजेंट कर दिया जी एच के साथ। इसको नेम देने इक्वेशन नंबर टू का। अब बेटे ये दोनों फोर्सेस हैं तो इसको हम कंबाइन कर सकते हैं इक्वेशन नंबर वन और टू को। तो अब यहाँ पे हम लिख सकते हैं, हमारे पास आ जाएगा M G H is equal to M V naught square over आ जाता है are not. बेटा ये एम से एम क्या हो गया, कैंसल, रिमेनिंग भी क्या बच गया, G H is equal to V naught square over आ गया are not. हमने किसकी वैल्यू को निकालना है, वी की, तो ये are not इधर डिवाइड हो रहा है, इधर आके क्या हो जाएगा, मल्टीप्लाई। तो ये अब बेटा हमारे पास बन जाएगा V naught square is equal to G H into R naught. अब हमने we not की वैल्यू को निकालनी है तो दोनों साइडों पे क्या कर लें, आप स्क्वायर रूट ले लें। तो ये इधर भी हम क्या करते हैं, स्क्वायर रूट ले लेते हैं।
इधर भी बेटा हम लोग क्या कर लेते हैं, स्क्वायर रूट ले लेते हैं। अब ये स्क्वायर से स्क्वायर रूट क्या हो जाएगा, कैंसिल, तो पीछे क्या बचेगा, V naught is equal to G H into R naught. ठीक है जी, ये बेटा हमारे पास आ गया। अब बेटा हम यहाँ पर एक स्मॉल कंसिडरेशन ले लेते हैं कि ये जो सेटेलाइट जो कि एच हाइट से ज़मीन के सरफेस से, से जो एच हाइट के ऊपर रिवॉल्व कर रही है, तो यानी कि इसकी जो हाइट है वो as compare to the radius of the earth क्या हो, बहुत कम हो। ठीक है, यानी हम कहते हैं कि if H is very very less than R, यानी अगर हाइट जो है सेटेलाइट की from the surface of the earth जो कि एच है वो क्या है, बहुत कम है, यानी हम ये कह सकते हैं वो बहुत क्लोजली जो है वो इस तरह से ये हम कह सकते हैं कि इस तरह ये बिल्कुल क्लोज ऑर्बिट है जिसके अंदर जो सेटेलाइट है वो ज़मीन के इर्द गिर्द क्या कर रही है, घूम रिवॉल्व कर रही है, घूम रही है। तो हमने कंसिडर किया कि एच क्या है, very very less than R हो, तो हम यहाँ पे एच को क्या कर देते हैं, निगलेक्ट कर देते हैं। ठीक है, तो और उसके अलावा यानी अब देखें हमारे पास जो are not है वो किसके इक्वल है, आर प्लस एच के इक्वल है ना। यहाँ पे हमने लिया कि R naught is equal to R plus H के इक्वल है। ठीक है, तो जब हमारे पास एच वेरी वेरी स्मॉल हो गया एज़ कंपेयर टू आर, तो हम यहाँ पे ये कहेंगे कि हमारे पास जो are not है वो किसके इक्वल आ जाएगा, आर के इक्वल, और जो जी एच है इसको हम किसके इक्वल कर देंगे, जी के इक्वल कर देंगे। अब ये बेटा वैल्यूज़ आप कहाँ पर पुट कर दें, इधर पुट कर दें तो ये बेटा हमारे पास आ जाएगा जी एच की जगह हमने पुट कर दिया जी, और are not जो कि आर प्लस एच के इक्वल है उसकी जगह हमने किसको पुट कर दिया। अब बेटा हमें पता है कि जी की वैल्यू होती है टेन मीटर पर सेकेंड और जो रेडियस है वो है सिक्सटी फोर हंड्रेड किलोमीटर। ठीक है, अब बेटा ये जब वैल्यूज़ आप यहाँ पर पुट करेंगे तो ये हमारे पास बन जाएगा जो जी की सॉरी जो स्पीड है जो कि we not है इसकी वैल्यू बेटा हमारे पास आ जाती है एट किलोमीटर पर सेकेंड। ठीक है जी, तो ये बेटा हमने यहाँ से वैल्यू निकाली, यानी जी की वैल्यू हम यहाँ पे टेन पुट करेंगे और रेडियस ऑफ the earth बेटा हमारे पास क्या है सिक्सटी फोर हंड्रेड किलोमीटर, इसको यहाँ पे पुट करेंगे। जब इसको आप जब हम इसका स्क्वायर रूट लेंगे तो ये हमारे पास आंसर निकल आता है एट किलोमीटर पर सेकेंड, या फिर हम इसको जब किलोमीटर पर आवर के अंदर लेते हैं तो वो बेटा हमारे पास आ जाता है twenty nine thousand kilometre per hour.